Hello Friends, मेरा नाम विशाल है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, हमारा जो आज का वीडियो है वो JavaScript में जो सीरीज चल रही है उसका ट्वेंटी फिफ्थ वीडियो है। और आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम लोग सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग और इम्पोर्टेंट जो चीज़ है JavaScript में उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। मैं अगर पर्सनली बोलूं, अगर मुझे किसी का JavaScript में इंटरव्यू लेना है तो ये वो चीज़ है जहां से मैं स्टार्ट करूंगा इंटरव्यू लेना। बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी थोड़ी सी और कंफ्यूजन करने वाली चीज़ें जो ज़्यादातर स्पेशली अगर मैं बिगिनर्स को बोलूं तो उन्हें थोड़ा समझ में नहीं आता यहाँ पे कि अंडरस्टैंडिंग क्या किस तरीके से चल रही है। और टॉपिक का नाम है Hoisting, इंग्लिश वर्ड है बेसिकली, और इसका मतलब होता है बेसिकली रेस करना, रोप या फिर पुलिंग के थ्रू किसी चीज को रेस करना। क्या कॉन्सेप्ट है उसको देखेंगे और मैं बहुत आराम से आपको समझाने वाला हूं, क्योंकि मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि ये टॉपिक एक ऐसा हो जो आपको क्रिस्टल क्लियर हो, क्रिस्टल क्लियर, बिल्कुल कोई कंफ्यूजन कोई डाउट आपका ना रहे इस वीडियो में हमारे। तो सबसे पहले हम लोग जो हमने अभी तक जिस तरीके से चीजें देखी हैं उनको यहाँ पे बना के देखते हैं। तो हमने फंक्शन पढ़ा, हमने वेरिएबल पढ़ा, हमने स्कोप पढ़ा, उन्हीं चीजों का यहाँ पे यूज होगा। तो दो कॉन्सेप्ट चलेंगे, एक चलेगा फंक्शन के लिए और एक चलेगा वेरिएबल के लिए। दोनों के लिए अलग-अलग Hoisting का जो कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे चलेगा। तो सबसे पहला काम हम लोग ये करते हैं कि एक let's say function बनाते हैं। हमने बोला हेलो, और इस फंक्शन के थ्रू मैं क्या करता हूं कि एक आउटपुट प्रिंट करा देता हूं और यहां बोल देते हैं, सॉरी <laughs> इको लिख दिया मैंने, document dot D O C U M E N T dot write. यहाँ पे एक चीज और है फ्रेंड्स कि अगर आपने कोई और लैंग्वेज नहीं पढ़ी ना तो आपको ये जो टॉपिक है थोड़ा अच्छे से समझ में आएगा, और अगर आप किसी और लैंग्वेज को पढ़े पढ़ा हुआ है तो वहां पे आपके लिए कंफ्यूजन होगा। तो देखिए कैसे होता है, अभी तक हम लोग फंक्शन बनाते हैं, फंक्शन को कॉल करते हैं और आउटपुट देखेंगे तो हेलो विशाल आएगा, ऑब्वियस सी बात है। कंसोल को अभी मैं यहाँ पे ऑन कर लेता हूं क्योंकि कंसोल की काफी जरूरत पड़ेगी हमें। चलिए हम आ गए यहाँ पे। यहाँ पे एक बात सोचिए कि जब मैं एक फंक्शन बनाता हूं तब फंक्शन को कॉल करता हूं। अभी यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी हैं। पहला यह है कि अगर मैं ये फंक्शन को बनाऊं ही ना और ये फंक्शन को कॉल कर दूं तो क्या होगा, तो यहां पे एरर आएगा, uncaught reference error, hello is not defined. ठीक है। दूसरी चीज ये हो सकती है कि अगर मैं मेरे फंक्शन को पहले कॉल करूं और फंक्शन को बाद में बनाऊं, अगर इसको हिट करूंगा तो देखिएगा इंपॉर्टेंट चीज कि यहां पे कुछ नहीं हुआ। इसका मतलब JavaScript में बेसिकली ये होता है कि अगर आपने जो फंक्शन डिफाइन किया है फंक्शन को डिफाइन बाद में भी किया है कॉलिंग से तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बाकी लैंग्वेजेस में ऐसा होता नहीं है। ये क्यों क्यों होता है ऐसा? क्योंकि जो जेएस का इंजन होता है यहाँ पे, हमने पहले भी देखा था जेएस के इंजन के बारे में, तो वो क्या करता है कि जो आपका पूरे का पूरा कोड है उसको पहले रन कर लेता है और उसके बाद उसे चेक कराते हैं। जैसे मैं हेलो की बात कर रहा हूं तो पहले पूरा कोड रन कर लेगा, उसके बाद ऑटोमेटिकली अपने आप वो इस चीज को कर देगा। हेलो को कॉल करने से पहले ही ऊपर आपके फंक्शन को ले जाएगा यहाँ पे। चलिए बिल्कुल I guess clear होगा यहाँ पे, कोई क्वेश्चन आपको होगा नहीं। फिर से मैं इसको इसी तरीके से रख देता हूं। तो हमने फ्रेंड्स एक तरीका और देखा था फंक्शन को कॉल करने का, जब हम लोग किसी वेरिएबल को बना के करते थे। अभी एक बार वो देखते हैं। तो मैंने एक वेरिएबल बनाया यहाँ पे हेलो नाम से, और इज इक्वल टू मैंने जो मेरा ये हेलो फंक्शन है ये हटा देता हूं। क्या करा हमने, हेलो नाम से एक वेरिएबल बनाया और उसके थ्रू ये मैंने कॉल कर दिया। तो यहां पे एक बार इसको एग्जीक्यूट करते हैं, आउटपुट वही आया हमारा जो हेलो विशाल आ रहा था पहले। अब यहां इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर दूं, अभी तक हम लोगों ने देखा था कि हमने एक फंक्शन बनाया, फंक्शन को हम लोगों ने कॉल करा था, चाहे फंक्शन को ऊपर लिखें या कॉल करने से नीचे लिखें कोई फर्क नहीं पड़ता था। पर अभी जब मैं देखूंगा तो ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज एक आई, hello is not a function. तो देखिए कैसे हुआ कि अभी तक हमारा यहां पे क्या हो रहा था कि जब मैं नॉर्मल फंक्शन बनाता था तब ये बराबर चलता था, चाहे मैं फंक्शन को पहले कॉल करा दूं और डिफाइन बाद में करूं। लेकिन जब हमने उसको एज अ वेरिएबल में लेके करा तब यहां पे एरर आई। यही हमारा कॉन्सेप्ट यहां पे आ जाता है Hoisting का। यहां पे अगर आप ध्यान दें तो हेलो हमारा वेरिएबल है और एरर क्या आई है कि hello is not a function. तो वेरिएबल के लिए आपका जो ये कॉन्सेप्ट है कि हम लोगों ने वेरिएबल को ऊपर लिखा है, नीचे कॉल कराया है, और फंक्शन को ऊपर लिखा है, नीचे कॉल कराया है, या ऊपर लिखा है, ये दोनों दोनों चीजें आपकी अलग तरीके से चलती हैं। थोड़ा सा इसको मैं अभी चेंज करता हूं। मैं अब यहां पे एक वेरिएबल बनाता हूं x is equal to ten और इस वेरिएबल को प्रिंट करा देता हूं। सेम तरीका डॉक्यूमेंट डॉट राइट, थोड़ा ध्यान से अटेंशन के साथ आपको देखना पड़ेगा ये क्या हो रहा है। देखिए बराबर है, x की वैल्यू 10 आ गई। अगर मैं इसको नीचे कर दूं या अगर मैं खाली ये कर दूं, x को प्रिंट कराऊं, x को डिफाइन ना करूं तो क्या आता है? ध्यान दीजिएगा, ये आता है uncaught reference error, x is not defined. मतलब यहां पे ये हुआ कि ये बोल रहा है कि x जो है वो डिफाइन नहीं है, लेकिन अगर मैं x को नीचे कर दूं, कॉल पहले कराऊं और डिफाइन नीचे करूं, फिर देखिएगा क्या होता है यहां पे।
अब यहाँ पे x की वैल्यू प्रिंट हुई, लेकिन प्रिंट क्या हुई, अनडिफाइंड। तो ये बेसिकली कॉन्सेप्ट आपका यहाँ चल रहा है। अब आपको मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं क्या हो रहा है। इस चीज को दो पार्ट में ब्रेक कर सकते हैं। हमने लिखा वेर x और एक लिखा मैंने var sorry x is equal to ten. इसको मैं एक बार हटाता हूं और एक एक करके देखते हैं। x की वैल्यू टेन आई। अब अगर मैं x को यहां ले आऊं अलग अलग पार्ट में ब्रेक करके, तो क्या होगा, तो भी आएगा हमारा अनडिफाइंड। ये होता है हमारा जब हम लोग इसको इस तरीके से लिख रहे थे। जब मैं var x is equal to ten लिखता हूं या वेरिएबल बनाता हूं और उसको कॉल पहले करा लेता हूं, तो इस केस में ये क्या करता है, ये जब हमने लिखा है, हमने पहले इसे कॉल कराया वेरिएबल को, डिफाइन नीचे करा, तो ये क्या करेगा कि पहले x की वैल्यू को इनिशियलाइज करेगा और अपने आप ही x में अनडिफाइन को ऐड कर देगा, और इसके बाद ये x को नीचे प्रिंट कराएगा। जब हम प्रिंट कराएंगे तो हमारे पास आउटपुट में क्या आएगा, अनडिफाइंड। लेकिन जब मैं इसको, एक चीज और देखिएगा कि जब मैं इसको हटा दे रहा था तब एरर आता है कि x बना ही नहीं है, और जब मैं x को बनाता ऊपर हूं या x को नीचे लिखता हूं मेरे बनाने से, तब आता है मेरे पास अनडिफाइंड। तो क्या रूल बोलता है वो मैं अब आपको एक एक करके बताता हूं। अगर आपने कोई वेरिएबल बनाया है और उस वेरिएबल को डिफाइन, मतलब खाली डिफाइन करा है, उसमें कोई भी वैल्यू नहीं डाली है, पहली चीज, या फिर आपने वेरिएबल को बनाया है और जो वैल्यू डाली है, ये दोनों चीजें आपको वेरिएबल को यूज करने से बाद में करी है। जैसे कि यहां पे हमने वेरिएबल को क्या करा, पहले यूज करा, डिफाइन बाद में करा। इस केस में ये वेरिएबल की जो वैल्यू है वो अनडिफाइंड सेट हो जाएगी। अनडिफाइंड क्यों सेट हो जाएगी? ये ऑटोमेटिकली x को ऊपर ले जाएगा अपने आप और x की वैल्यू को अनडिफाइंड सेट कर देगा, जिस वजह से यहां पे x की वैल्यू अनडिफाइंड आती है। एक चीज और है कि अगर मैं x को 10 लिखूं तो क्या होगा, तब भी सेम टू सेम कहानी होगी। यहां पे इसने क्या बोला, x is not defined, मतलब x हमने बनाया है यहां पे, पर इसने बोला x is not defined, और जब मैं var x is equal to 10 कर दूंगा तब देखिए मेरा अनडिफाइंड आता है। अब इसको भी एक बार थोड़ा सा समझते हैं क्या हुआ। जब मैं var लिखता हूं या फिर var की जगह पे मैं let लिखता हूं तो देखिए क्या है, यहां पे आया आपके पास can not access x before initializing. मतलब बेसिकली ये था कि अगर आपने x की वैल्यू को नहीं डिफाइन करा यहां पे, मतलब x की वेरिएबल से पहले आपने var नहीं लिखा, तो भी आपका ये जो एरर है वो वही आएगा कि x is not defined. Same चीज जब हम फंक्शन के साथ करते हैं, जैसे कि हम लोगों ने पहले करा था। अब फंक्शन में क्या हो रहा था आप यहां पे देखिएगा, इस केस में क्या हुआ, हमने फंक्शन को फंक्शन ना बना के एज अ वेरिएबल यूज कर लिया, जिस वजह से जब हम उसको कॉल करा रहे थे तो वो बोल रहा था कि जो हेलो है वो फंक्शन नहीं है, क्योंकि इस केस में ये एक्चुअली ऐसे चल रहा है और आप जब हेलो को नीचे कॉल करने जा रहे हैं तो वो उसको मिल ही नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि वो एक वेरिएबल है यहाँ पे। तो ये बेसिकली आपका Hoisting का कॉन्सेप्ट है। जब भी फंक्शन बनाएंगे आप तो फंक्शन में को अगर आपने ऊपर भी लिखा है या नीचे लिखा है, मतलब फंक्शन को कॉल आप डिफाइन करने से पहले करें या बाद में करें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पर अगर आपने वेरिएबल बनाया है तब आपकी सारी चीजें बदल जाएंगी। अगर आपने वेरिएबल बनाया है तो वेरिएबल को बनाना और वेरिएबल को इनिशियलाइज करना आपको पहले पड़ेगा। अगर आप उसको बाद में करेंगे तो आपके पास यहाँ पे एरर आएगा अनडिफाइन का। क्यों? क्योंकि वो ऑटोमेटिकली आपका जो वेरिएबल है उसको ऊपर इनिशियलाइज कर देगा अनडिफाइन के साथ। तो ये ध्यान रखेंगे। दो जगह पे हमारा इसकी इंपॉर्टेंस है, एक तो जब आप इंटरव्यू में जाएंगे, जो मैंने आपको दूसरा बोला, और कई बार हमारे कोड में डिबग के टाइम पे ये सारी चीजें आ जाती हैं, जिसका सॉल्यूशन यही है कि आपको Hoisting का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि वेरिएबल को कहाँ डिक्लेयर करना और वेरिएबल को कहाँ पे यूज करना है। अब यहाँ पे एक चीज और बचती है, वो मैं आपको बताता हूं कि अगर मैं लिखूं x is equal to ten और डॉक्यूमेंट डॉट राइट में x को कर दूं, तो मैं यहाँ एक वेरिएबल बनाता हूं x is equal to ten और यहाँ पे इसको x को इस तरीके से प्रिंट करा लेता हूं। इस केस में मेरी कोई दिक्कत नहीं है। यहां पे मैं x को अगर 10 लिखता हूं तो ये ऑटोमेटिकली इससे पहले वेरिएबल को भी ऑटोमेटिकली यहां पे इनिशियलाइज कर देता है। तो यहां पे एक चीज और है हमारी, हमारे पास आती है और वो आती है use S T R I C T strict. अभी देखिएगा क्या होगा, जैसे ही मैं इसे हिट करूंगा तो देखिए मेरे पास अगेन ये चीज आ गई, uncaught reference error, x is not defined. तो यूज रिस्ट्रिक्ट बेसिकली ये बोलता है कि जब भी वेरिएबल बनाएंगे तो आपको स्पेसिफिकली बताना पड़ेगा कि वेरिएबल को किस तरीके से आप यहां पे बना रहे हैं। आपने x को पहले लिखा है, इसका डेटा, इसका वेर डिफाइन करा है, नहीं करा है। सेम चीज अगर मैं इसको नीचे ले जाऊं, यहां पे इस तरीके से लिखूं, मैंने हिट करा तो मेरे पास ये अनडिफाइन आ गया, और अगर ये हटा दूं तो भी मेरा यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। पर अगर मैं वेरिएबल का अगेन बताऊं ना, उसको वेर ना लिखूं तो क्या होगा, तो यहाँ पे ये x को अनडिफाइंड बेसिकली बोल देगा, हटा देंगे तब भी हमारा यही चीज हो रही है यहाँ पे। तो यूज रिस्ट्रिक्ट बेसिकली आपको ये बताएगा कि जब भी आप अपना कोई भी यहाँ वेरिएबल बनाएंगे तो आपको फोर्सफुली बताना पड़ेगा कि जो आपने वेरिएबल बनाया है वो वेरिएबल को आपने किस चीज से इनिशियलाइज करा है, वेर से किया है, लेट से किया है, किया है कि नहीं किया है। नहीं करेंगे तो एरर आएगा और अगर कर देंगे तो वो बराबर आपका चलता रहेगा। तो ये ध्यान रखेंगे यूज स्ट्रिक्ट कहां पे आपको यूज करना है। तो ये जो था पूरा था आपका Hoisting का कॉन्सेप्ट।
कोई क्वेश्चन है अभी भी, कहीं पे कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आई है तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर फर्दर कुछ इसकी रिक्वायरमेंट हुई तो हम लोग एक और वीडियो बना के अगेन भी इसको देख सकते हैं। अगर आप लोगों के कुछ क्वेश्चंस आते हैं यहाँ पे तो बहुत इंपॉर्टेंट ये कॉन्सेप्ट है, तो इसको कोशिश करिएगा अगर एक बार में वीडियो में समझ में ना आए जो मैं आपको एक्सप्लेन करना चाह रहा हूँ, दो तीन बार देखिएगा और कोई भी क्वेश्चन रहे मुझे वीडियो की कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जैसा कि मैंने पहले बोला, ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग एक और वीडियो इस पर बना लेंगे। तो I guess hoisting का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ होगा। आगे हम लोग जो और कॉन्सेप्ट है JavaScript के उनको डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आज का आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। Thank you.